आज हम यहाँ पर अपनी कक्षा में समान्तर माध्य किस प्रकार से बताया जाए के विषय में बातें करेंगे। मित्रों, जैसे देखते हैं हम लोग कक्षा में समान्तर माध्य अध्याय आता है तो हमने देखा है कि बच्चे समान्तर माध्य से तो अवगत नहीं होते, परंतु इसके समानांतर एक शब्द प्रयोग किया जाता है जिसे कहते हैं औसत। उससे बच्चे लगभग परिचित रहते हैं। तो बच्चों को अगर हम समान्तर माध्य पढ़ाएँ तो यह बताएँ कि समान्तर माध्य, औसत या माध्य तीनों एक ही चीज है। जैसे समान्तर माध्य हमने पढ़ाना प्रारंभ करना है अगर मान लो कक्षा में, तो हम बता सकते हैं कि कक्षा में ही उदाहरण इसके प्रस्तुत हैं। जैसे हम कह सकते हैं कि क्लास में आपकी कक्षा में जो बच्चे बैठे हैं उनकी औसतन ऊंचाई जो है वो 140 सेंटीमीटर है। तो यहाँ पर बच्चों का पूछना होगा कि क्या प्रत्येक बच्चे की ऊंचाई 140 सेंटीमीटर है? तो हम कहेंगे नहीं, यहाँ पर 140 सेंटीमीटर जो ऊंचाई हमने ली है वो औसतन है। इससे ऊपर भी कुछ बच्चों की ऊंचाई हो सकती है, इससे नीचे भी कुछ हो सकती है। अर्थात कहने का तात्पर्य है कि 140 सेंटीमीटर पूरी कक्षा में, लगभग पूरी कक्षा में बीच का आप कह सकते हो 140 सेंटीमीटर जो ऊंचाई है वो वो है। तो इस प्रकार से अक्सर हम लोग और भी उदाहरण दे सकते हैं। जैसे आजकल बच्चे जो हैं टीवी में मैच देखते हैं, तो बच्चों ने देखा कि सचिन तेंदुलकर जब खेलने आ रहे हैं तो उनके बारे में विवरण सामने आता है, जिसमें लिखा रहता है कि इन्होंने सड़सठ दशमलव चार सात की औसत से रन बनाए। तो यहाँ पर हम बच्चों को बता सकते हैं कि सड़सठ दशमलव चार सात जो इन्होंने लिखा है वो ऐसा नहीं कि प्रत्येक मैच में उन्होंने सड़सठ दशमलव चार सात रन बनाए हैं, ऐसा नहीं है। कभी ऐसा भी होता है कि वो शून्य पर आउट हो जाते हैं, कभी ऐसा होता है कि वो 105 रन मार देते हैं या 105 रन बना देते हैं, और कभी पंचानवे रन बनाते हैं। तो इस प्रकार से जब उनके द्वारा सभी खेले गए मैचों का औसत निकाला जाए या माध्य निकाला जाए तो वो आता है सड़सठ दशमलव चार सात। इस प्रकार से और भी कई उदाहरण हम अपने बच्चों को देकर के समझा सकते हैं कि औसत या माध्य क्या होता है। तो माध्य के विषय में अगर हम बात करें तो माध्य में हम कह सकते हैं कि केंद्रीय प्रवृत्ति की सबसे सरल माप है। हम इसे कैसे कहेंगे वो हम बता सकते हैं बच्चों को कि समान्तर माध्य किसी श्रृंखला की सभी मदों का एक औसत है। यह केंद्रीय प्रवृत्तियों का सबसे सरल माप है और इसे माध्य भी कहा जाता है।
जो बच्चे हम लोग देखते हैं, माध्य भी कहते हैं, औसत भी कई बार कहते हैं, तो वो भी गलत नहीं होगा, या समांतर माध्य भी कहना गलत नहीं होगा। तो इस प्रकार से माध्य अगर हम बात करें, अगर बच्चों की भाषा में बात करें, छोटे बच्चे जो कि माध्य को समझना चाहते हैं उनके विषय में अगर बात करें, उनके हिसाब से अगर हम बात करें, तो हम कह सकते हैं एक उदाहरण दे करके कि उदाहरण क्या है। जैसे हमने एक उदाहरण यहाँ प्रस्तुत किया आपके सामने कि मान लीजिए एक महीने में पाँच लोग हैं, राम, श्याम, मोहन, किशन और रवि। तो यहाँ पर जो दिखाया दर्शाया जा रहा है आपको, यह दिखाया जा रहा है कि राम ने जो है एक महीने में पाँच मैच खेले, श्याम ने छह मैच खेले, मोहन ने सात मैच खेले, किशन ने आठ मैच खेले और रवि ने नौ मैच खेले। इस प्रकार से अगर हम यह ज्ञात करना चाहते हैं कि इनके द्वारा खेले गए मैचों का माध्य क्या रहा होगा या औसत क्या रहा होगा, तो हम यहाँ पर बच्चों को बता सकते हैं कि किस प्रकार से हम माध्य निकाल सकते हैं। तो माध्य निकालने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हमें मैचों की कुल संख्या अर्थात उनके द्वारा कितने मैच खेले गए हैं, एक महीने में सभी के मिलाकर के कितने मैच हुए हैं। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि मैचों की कुल संख्या है 35, अर्थात राम, श्याम, मोहन और किशन और रवि के द्वारा खेले गए मैचों को अगर जोड़ दिया जाए तो हमारे पास कुल योग मिलता है 35। अब यह बताना होगा बच्चों को कि खेलने वाली, जो खेलने वालों की संख्या कितनी, यानी कुल कितने लोग हैं। तो हमने यहाँ देखा कि यहाँ पर पाँच लोग हैं। तो हम कह सकते हैं जो माध्य, माध्य यानी कि इसे हम एक विशेष चिन्ह अर्थात एक्स बार से दिखाते हैं। एक्स के ऊपर एक सरल रेखा खींची गई है, इसका मतलब है एक्स बार, इसे पढ़ेंगे हम लोग एक्स बार। तो वो बराबर होता है मैचों की संख्या और बटे में खेलने वालों की संख्या। अर्थात यहाँ पर हमने देखा कि मैचों की संख्या 35 दी गई है और खेलने वालों की संख्या 5 दी गई है। तो यहाँ पर अभी आपने उदाहरण में देखा कि खेलने वालों की संख्या जो है, जो मैच खेले हमने कुल मिलाकर के, वो है 35 और खेलने वाले जो लोग खेल रहे हैं उनकी संख्या हमारे पास कुल 5। तो इस प्रकार से अगर हम इस सूत्र द्वारा अगर बात करें तो मैचों की संख्या 35 और बटे में जो संख्या लिखी जाएगी खेलने वालों की संख्या वो 5 होगी। तो हम लोग कह सकते हैं जो इसको सरल करके उत्तर आएगा, वो आएगा आपके पास सात। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि सात जो है, वो इन सभी के द्वारा खेले गए मैचों का माध्य है। अब यहाँ पर आंकड़े आपको दर्शा रहे हैं, बच्चों को हम बता सकते हैं कि प्रत्येक ने जो है वो सात मैच नहीं खेले हैं। किसी ने पाँच खेले हैं, किसी ने छह खेले हैं, किसी ने सात खेले हैं, किसी ने आठ और किसी ने नौ। तो हमने देखा कि यहाँ पर जो समांतर माध्य आया है वो सात आया है, जो कि छह, पाँच, आठ, नौ के बीच का अंक है, अर्थात सात। तो इस प्रकार से हम बच्चों को बता सकते हैं कि जब भी कभी आपको माध्य या समांतर माध्य ज्ञात करना हो तो सबसे पहले हम लोग क्या करें, जो भी हमें आंकड़े दिए गए हैं, जो भी अंक हमें प्राप्त हैं या जो भी हमने आंकड़े इकट्ठे किए हैं, उन सभी आंकड़ों का योगफल ज्ञात कर लें, उन सभी आंकड़ों को एक साथ जोड़ लें और बटे में यहाँ पर जो कुल लिखा जाएगा वो कितने आंकड़े हमने यहाँ पर लिए हैं उनको लिखा जाएगा, और जो भागफल आएगा, भाग करने के पश्चात जो उत्तर आएगा वो कहलाएगा माध्य या समांतर माध्य। कई बार ऐसा होता है, हम लोग उदाहरण देते हैं, बच्चों से कहते हैं कि जाकर के अपने आसपास मोहल्ले में जाइए, अपने जो जहाँ पर रहते हैं, जिस गली में वो रहते हैं, जिस गाँव में वो रहते हैं, उस गाँव में अगर दस घर हैं मान लीजिए, तो वहाँ जाकर के देखें कि बच्चों की संख्या कितनी है, प्रत्येक घर में बच्चों की संख्या कितनी है। तो बच्चे इस चीज को आ, समझेंगे, आनंद भी लेंगे अगर वो खुद इन आंकड़ों को लेकर के आए और उसके बाद माध्य ज्ञात करें। तो ऐसा ही हुआ एक बार कि मैंने बच्चों से कहा कि भाई आप जाकर के आंकड़े लेकर के आइए। तो बच्चा गया, दस घरों में गया और उसने आंकड़े जो लिए उसमें उसने ऐसा पाया कि उसके कक्षा में, उसके जिस घर में गया उस घर में एक एक भी बच्चा नहीं था, अर्थात बच्चों की संख्या शून्य थी। तो बच्चा जब आंकड़े वापस लेकर के आया मेरे पास, तो मैं उसने प्रश्न किया कि क्या करना चाहिए सर, ये एक घर में तो शून्य बच्चे हैं, अर्थात बच्चे हैं ही नहीं। तो बच्चों को यहाँ पर हम बताना जरूरी समझेंगे कि जो शून्य है वो योगफल में तो कोई असर नहीं डालता है, अर्थात जब हम पदों का योगफल करते हैं, जब उन आंकड़ों का जोड़ करते हैं, तो उस जोड़ में कोई असर नहीं डालता है, लेकिन उस आंकड़े को हम छोड़ भी नहीं सकते। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पर कहा है कि दस घरों में जाइएगा। उस दस घरों में जाकर के बच्चे ने पाया कि किसी एक घर में बच्चे हैं नहीं। अगर हम उस आंकड़े को छोड़ देते हैं तो कहने का मतलब हो जाएगा कि हमने नौ घरों का विश्लेषण किया है, नौ घरों को हमने जाकर के देखा है। तो इसलिए हम कह यहाँ पर विशेष जोर दें कि अगर कभी शून्य आ जाए, अर्थात किसी आंकड़े में ज़ीरो आ जाए, तो हम बच्चों को यह विशेष तौर पर बता दें कि ज़ीरो को या शून्य को लिया ज़रूर जाएगा, योगफल में आप दिखाएँ या ना दिखाएँ, लेकिन बटे में जो संख्या अर्थात कुल संख्या जो ले रहे हैं आप, पदों की संख्या जो ले रहे हैं, वहाँ पर उसको दिखाना ज़रूरी हो जाएगा। तो हम बच्चों को बताएँगे कि समांतर माध्य होता है पदों का योगफल, यानी कि उनके द्वारा जितने भी आंकड़े लिए गए हैं, उन सब का योगफल बटे कितने पद लिए गए हैं, अर्थात कितने घरों में गए हैं या कितने कक्षा में बच्चे हैं, इस तरीके से हम बता सकते हैं। तो दोनों को, यानी कि अगर हम पदों का योगफल बटे पदों की संख्या कर दें तो हमें समांतर माध्य प्राप्त हो जाएगा। उदाहरण के लिए मैंने कहा कि आप दस घरों में ना जा करके आप पचास घरों में जाइए और जाकर के बच्चों के विषय में विवरण लेकर के आइए। तो बच्चे ने आप आकर के बताया कि पहले घर में तीन बच्चे हैं, दूसरे घर में दो बच्चे हैं, तीसरे घर में भी तीन बच्चे हैं। इस प्रकार से उसने पाया कि तीन, दो, पाँच कई बार आया है। तो इस इस प्रकार से अगर हम पचास जो पद है उनका योगफल निकालने बैठेंगे तो हमें समय ज़्यादा लगेगा। तो यहाँ पर हम बच्चों को बताएँ कि जब संख्याएँ ज़्यादा हो, अर्थात पदों की संख्या बहुत ज़्यादा हो, इस प्रकार से पाँच या छह, सात, आठ ना हो और बीस, पच्चीस, पचास हो सकती है तो हम बच्चों को बताएँ कि किस प्रकार से हम लोग समांतर माध्य और आसान विधि से निकाल सकते हैं। तो इसके लिए हम लोग बच्चों को बता सकते हैं कि प्रत्यक्ष विधि, सबसे पहली विधि जिसे हम प्रत्यक्ष विधि कहते हैं, इसके द्वारा हम लोग समांतर माध्य ज्ञात कर सकते हैं। अब जैसे उदाहरण, मैंने कहा पचास घर में जाना है बच्चों को और पचास घर से विवरण प्राप्त करना है। तो बच्चे गए, बच्चों ने अपने विवरण, अपने आंकड़े लाए और हमको दिखाए और कहा क्या सर सभी आंकड़ों को जोड़ दिया जाए? तो मैंने कहा नहीं, या आप भी कह सकते हो नहीं, आ, ऐसा नहीं करना चाहिए। हम लोग ऐसे कर सकते हैं कि यह ज्ञात कर लें कि तीन बच्चे कितने घरों में हैं। तो जब उनके आंकड़े देखे तो मैंने पाया कि तीन बच्चे जो हैं दस घरों में हैं। तो इसी प्रकार से मैंने देखा कि दो बच्चे जो हैं वो भी दस घरों में हैं। और फिर मैंने देखा कि एक बच्चा जो है पाँच घरों में एक एक बच्चा है। तो फिर पाया मैंने कि चार बच्चे जो हैं वो पाँच घरों में और हैं। तो इस प्रकार से आंकड़े जो सामने आए, उस आंकड़ों में मैंने बच्चों को बताया कि आपको क्या करना चाहिए। आपको यह ज्ञात करना चाहिए कि तीन घर, तीन बच्चे जिस घर में हैं, जिस घर में तीन बच्चे हैं, वो कितने घर हैं। तो बच्चों ने कहा कि दस घर हैं। तो मैंने कहा आप तीन को दस बार मत जोड़िए, या आप भी कह सकते हो तीन को दस बार मत जोड़िए, आप कहिए कि तीन को दस से गुणा कर दीजिए, अर्थात तीन को दस बार जोड़ेंगे तो भी हमारे पास तीस ही उत्तर आएगा, और तीस को अगर हम, तीन को अगर हम दस बार गुणा कर देंगे तो भी उत्तर हमारे पास तीस ही आएगा। तो इस प्रकार से हमने कहा कि ये तरीका हमारा आसान हो गया। इसी प्रकार से बच्चों ने हमें बताया कि दस घरों में दो दो बच्चे हैं, तो दो को दस बार जोड़ने की बजाय अगर हम दो को दस से गुणा कर दें तो निष्कर्ष बीस ही आता है, यानी कि उत्तर बीस आएगा। तो यही विधि हम लोग यहाँ पर प्रत्यक्ष विधि का प्रयोग कर बच्चों को सवाल और सरल तरीके से समझा सकते हैं। कल्पित माध्य विधि और पद विचलन विधि, इन तीन विधियों में हमने देखा और आप भी देखते होंगे कि बच्चों को सबसे सरल प्रत्यक्ष विधि लगती है, परंतु यहाँ पर बच्चों को हमको बताना होगा कि कल्पित माध्य विधि और पद विचलन विधि जो है वो बड़े आंकड़ों में आसान होती है। तो मित्रों, हम लोग इन तीनों विधियों के बारे में अगले कार्यक्रम में चर्चा करेंगे और प्रयास करेंगे कि वो विधियाँ बच्चे सीख करके समांतर माध्य को ज्ञात करना सीख।